नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel. दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने वाले हैं EMRS PGT का जो फाइनल कट ऑफ है ये किस तरीके से आपको देखने को मिल सकता है। ठीक है, कि स्कोर आपके होने चाहिए मेरे भाई कि आपका कट ऑफ में हो जाए, तो इसके बारे में संपूर्ण जानकारी आपको मिलेगी। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। विथ एनालिसिस आपको दिखाने वाले हैं EMRS का जो PGT का कट ऑफ है, EMRS PGT का, ठीक है, ये एक्चुअल में कितना देखने को मिल सकता है। तो फाइनल कट ऑफ बताएंगे विथ एनालिसिस। देखते हैं आपका जो कंपटीशन है ये किस तरीके से रह सकता है, कितने कैंडिडेट्स के बीच में आपका जो कंपटीशन है ये देखने को मिलेगा और जो फाइनल कट ऑफ निकलता है ये किस तरीके से निकलता है। तो तो सारी चीज़ों पर चर्चा होगी। वीडियो को लाइक नहीं किए मेरे भाई तो लाइक कर दें और चैनल पर अगर पहली बार विजिट किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे जिससे आने वाली नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो ऐसे में आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आइए एक एक करके स्टार्ट करते हैं। अब देखिए मेरे भाई, अगर हम बात करें कोई भी एग्ज़ाम के कट ऑफ की तो वो कुछ चीज़ों पर डिपेंड करते हैं। जैसे अगर हम बात करें EMRS PGT की, तो इसमें सबसे पहले अगर बात किया जाए तो ये डिपेंड करेगा कि टोटल सीट कितने थे। ठीक है, टोटल नंबर ऑफ़ सीट कितना था इसमें, किस तरीके से था, ठीक है, और कितने कैंडिडेट्स जो है प्रेजेंट हुए हैं एग्ज़ाम में, कितने कैंडिडेट्स ने उपस्थिति हुई है एग्ज़ाम में, कितने कैंडिडेट्स की उपस्थिति हुई है एग्ज़ाम में, और कितने कैंडिडेट्स आपके एब्सेंट हुए हैं एग्ज़ाम में। ठीक है, तो इस तरीके से बहुत से फैक्टर होते हैं जिन पर एनालिसिस किया जाता है और उसके बाद कट ऑफ निकाला जाता है। तो सारे मुद्दे पर चर्चा करेंगे मेरे भाई। तो आकर देखते हैं किस तरीके से जो है आपका हुआ है। अब देखिए, सबसे पहले बात कर लेते हैं टोटल फॉर्म फिलअप की। ठीक है, टोटल फॉर्म फिलअप की बात कर लेते हैं कि कितने फॉर्म जो है आपके फिलअप करवाए गए हैं, कितना आवेदन आपका हुआ है। तो अगर बात करें कुल आवेदन की तो भैया साढ़े चार लाख, ठीक है, साढ़े चार लाख के लगभग जो है आपका आवेदन किया गया है। अब देखिए साढ़े चार लाख तो आवेदन हुआ है। अब ज़रूरी तो नहीं आपके जितने आवेदन हुए हैं उतने कैंडिडेट्स आपके आए। आपको बता दें मेरे भाई कि साढ़े चार लाख आवेदन हुआ है, जिसमें से अगर बात करें हम एब्सेंट की तो पचास परसेंट कैंडिडेट्स आपके एब्सेंट हुए हैं इस एग्ज़ाम में। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल ऑथेंटिक जानकारी है। पचास परसेंट कैंडिडेट्स आपके एब्सेंट हुए हैं एग्ज़ाम में। और अगर बात की जाए प्रेजेंट की तो जाहिर सी बात है पचास परसेंट जब आपके एब्सेंट हुए हैं तो पचासी परसेंट आपके प्रेजेंट हुए होंगे एग्ज़ाम में। ठीक, तो अगर ओवरऑल देखा जाए इस तरीके से तो भैया आपका जो है टू पॉइंट टू फाइव, ठीक है, टू पॉइंट टू फाइव लाख जो कैंडिडेट्स हैं आपके प्रेजेंट हुए हैं एग्ज़ाम में। जी हाँ दोस्तों, इतने इतने कैंडिडेट्स आपके प्रेजेंट हुए हैं एग्ज़ाम में। अब आइए समझते हैं कि आपका जो पेपर का पैटर्न था ये किस तरीके से था और किस हिसाब से आपका जो कट ऑफ है निकाला जा सकता है। तो आइए इसके बारे में डिस्कस करते हैं। अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं इसके एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में कि सर EMRS PGT का जो एग्ज़ाम हुआ है ये किस तरीके से हुआ है, तो इसके बारे में थोड़ा सा आपको बताते हैं। ठीक है, तो इस पर थोड़ा सा चर्चा करते हैं। मेरे भाई आपको भी पता है, आपने एग्ज़ाम दिया है, इसमें जो हिंदी और इंग्लिश सब्जेक्ट था, ठीक, हिंदी और जो इंग्लिश आपका सब्जेक्ट था ये सिर्फ और सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का था। ठीक, इसमें से हिंदी में आपके दस प्रश्न पूछे गए थे और वहीं बात करें इंग्लिश की तो इसमें भी आपसे दस प्रश्न पूछे गए थे और इसका कोई भी नंबर आपका मेरिट में नहीं जुड़ेगा, ये सिर्फ और सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का था। ठीक, और अगर बात करें हम टोटल एग्ज़ाम की कि सर कितने नंबर का एग्ज़ाम हुआ था, टोटल जो पेपर आपके कंडक्ट कराए गए हैं ये कितना कितने नंबर का करवाए गए हैं, तो टोटल एग्ज़ाम में आपका जो नंबर है तो ये था भैया आपका डेढ़ सौ। ठीक है, डेढ़ सौ आपका टोटल नंबर था एग्ज़ाम में, और जिसमें से आपके दस और दस यानी कि हिंदी और इंग्लिश का जो कि क्वालिफाइंग नेचर के थे, तो इसमें से दस और दस यानी कि बीस नंबर आप माइनस कर दीजिए। ठीक, तो इसमें से अगर आप बीस नंबर माइनस करते हैं डेढ़ सौ में से तो एक सौ तीस आपका बनेगा। अब ये जो एक सौ तीस बन रहा है ये इस पर जो है आपकी मेरिट बना बनाई जाएगी। ठीक है, तो आपका जो मेरिट बनने बनने वाला है दोस्तों ये एक सौ तीस नंबर पर बनने वाला है। ठीक, अब आइए देखते हैं कि किस तरीके से जो कंपटीशन है देखने को मिल सकता है आपको। अब मेरे भाई आपको हम बताना चाहेंगे कि इसमें जो आपका इंग्लिश सब्जेक्ट था, जो आपको अभी बताया हिंदी और इंग्लिश, इसमें जो आपका इंग्लिश सब्जेक्ट था तो इसके बारे में एक आपको जानकारियाँ देना चाहेंगे। ठीक, तो इसके बारे में एक आपको जानकारियाँ देना चाहेंगे। इसमें जो आपका इंग्लिश सब्जेक्ट था दोस्तों, इसमें से आपको बता दें तीस से चालीस परसेंट कैंडिडेट्स ऐसे थे जो आपके फेल हो रहे हैं एग्ज़ाम में, जो क्वाली क्वाली क्वालिफाई किए ही नहीं है। ठीक है, तीस से चालीस परसेंट का आंकड़ा अनुमान लगाया जा रहा है दोस्तों कि आपके कैंडिडेट्स फेल हो रहे हैं। तो जाहिर सी बात है मेरे भाई, अगर तीस से चालीस परसेंट अगर आप यहाँ से माइनस कर देते हैं तो आपका जो अब कंपटीशन, एक्चुअल जो कंपटीशन रहने वाला है ये रहने वाला है आपका डेढ़ लाख। ठीक है, डेढ़ लाख के बीच आपका जो एक्चुअल कंपटीशन है दोस्तों ये रहने वाला है। अब जो भी आपका कट ऑफ निकाला जाएगा, जो भी आपका मेरिट बनाया जाएगा वो इसी पर बनाया जाने वाला है। ठीक, अब देखिए, अब टोटल सीट की बात कर लेते हैं। अगर इसमें बात करें हम इंग्लिश में टोटल सीट की तो भैया बाईस सौ छाछठ था आपका, ठीक, बाईस सौ छाछठ आपका था टोटल सीट, सही है। तो डेढ़ लाख पर कंपटीशन रहने वाला है। अब देखते हैं आपका जो कट ऑफ है ये किस तरीके से देखने को मिल सकता है, तो आइए इसके बारे में समझ लेते हैं। तो मेरे भाई अगर कट ऑफ के बारे में आप आ, तो मेरे भाई अगर बात करें कट ऑफ को लेकर कि सर कितना कट ऑफ रह सकता है फाइनली, तो सारी चीज़ों को आपने देख ही रखा है। तो आइए अब बात कर लेते हैं फाइनल कट ऑफ को लेकर। J E M R S P G T का जो फाइनल कट ऑफ है ये किस तरीके से देखने को मिल सकता है, तो आइए इसके बारे में आपको बता देते हैं। अगर आप you are category से बिलोंग करते हैं, ठीक है, अगर आप you are category से बिलोंग करते हैं, अगर चौरासी प्लस आपका बन रहा है तो आपका हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, अगर आप you are category से बिलोंग करते हैं, चौरासी प्लस आपका बन रहा है तो आपका हो जाएगा। अगर देखिए इससे एक दो मार्क्स अगर आपके कम भी बन रहे हैं तो भी आपको दिक्कत आ, सोचने वाली बात नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि अगर आपका पेपर हार्ड शिफ्ट में कंडक्ट कराया गया होगा तो आफ्टर नॉर्मलाइजेशन आपके मार्क्स बढ़ जाएंगे। और अगर आप ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो ओबीसी कैटेगरी वालों का जो कट ऑफ है ये रह सकता है अस्सी प्लस, ठीक, अस्सी प्लस अगर आपका बन रहा है तो आपका हो जाएगा। आइए बात कर लेते हैं ई डब्ल्यू एस और बाकी कैटेगरी की। तो अगर हम बात करें ई डब्ल्यू एस की तो भैया ई डब्ल्यू एस वालों का जो कट ऑफ है ये रह सकता है बयासी प्लस। और वहीं बात करें एस सी कैटेगरी की तो एस सी कैटेगरी में आपका जो कट ऑफ है दोस्तों ये रह सकता है चौहत्तर प्लस, ठीक। और एस टी कैटेगरी की अगर बात करें तो एस टी कैटेगरी में जो आपका कट ऑफ है अड़सठ प्लस तक आपको देखने को मिल सकता है। तो सबसे ज़्यादा you are में और उससे जो नीचे आपके कैटेगरी आते हैं जाहिर सी बात है उसमें जो है कम ही देखने को आपको मिलता है। तो कुछ निम्न प्रकार से आपको आपका जो कट ऑफ है दोस्तों देखने को मिल सकता है। सारी चीज़ों को एनालिसिस करके ये कट ऑफ निकाले हैं मेरे भाई और यही आप तक शेयर कर रहे हैं, ठीक है। अगर आपको लग रहा है कि सर ऐसा कुछ भी कट ऑफ बता दिए होंगे तो ऐसा कुछ नहीं मेरे भाई। और अगर बात करें इसके रिजल्ट को लेकर कि सर रिजल्ट कब तक देखने को मिल सकता है, कब तक जारी किया जा सकता है, तो मेरे भाई इसके रिजल्ट के बारे में अभी तक कोई आधिकारिक सूचना नहीं है। आप हमसे जुड़े रहिए, जैसे इसके बारे में कोई भी अपडेट आता है तो आपको इन्फॉर्म करेंगे। वीडियो को लाइक नहीं किया मेरे भाई तो लाइक कर दें और चैनल पर अगर पहली बार है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। कोई भी अपडेट आता है तो आपको इन्फॉर्म करेंगे। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।